वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं। उनका काम है मुसलमानों को गुमराह करो, मुसलमानों को कटवाओ, मरवाओ और राज करो। मोदी जी ने आज तक जो भी काम किया मुस्लिम समुदाय के लिए, इसके पहले कभी किसी ने नहीं किया। खाने में नमक तेज हो गया, तलाक तलाक तलाक, उस महिला का जीवन बद से बदतर हो गया। हम मुसलमानों के लिए भी और हम हिंदुस्तानियों के लिए भी ऐसे लोगों को हम यहाँ बर्दाश्त कर रहे हैं। ऐसे लोगों को काट के फेंक देना चाहिए, उखाड़ उखाड़ के फेंक देना चाहिए कि जो यहाँ पे आके हमारी गरीब गरीब बच्चियों के साथ शादी कर रहे हैं और उसके बाद उनको प्रेग्नेंट करके मजे करके यहाँ से चले जाते हैं, जो पैसे से मुंह भर देते हैं। ऐसा आज का मुसलमान बुजदिल है, मैं डंके के चोट पे कहता हूँ, आज का मुसलमान बुजदिल है और बेईमान हो गया है मुसलमान, हराम खा खा करके। हिंदुस्तान के मुसलमान ज्यादा उछलने लगता है। क्यों उछलता है? मैं उछलूंगा, हाईलाइट होऊंगा, सरकार तिलमिलाएगी।
मेरे साथ एम ए खान साहब हैं, इनको किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं है, कई मौक़ों पर अपनी बातें मुखरता से रखते हुए ये मीडिया में नज़र आते हैं। इनसे बात करेंगे कि जो सबसे बड़ा विषय है इस देश का इस वक्त, कि अभी भी ये माना जा रहा है कि जो माइनॉरिटी वोट्स हैं, बेसिकली सेकंड मेजॉरिटी वोट, वो भाजपा की तरफ नहीं आए हैं और नहीं आने वाले हैं। वो पीडीए, जिसमें पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक है, इसमें अल्पसंख्यक तो आप हैं ही, और देश के डेटा को माने तो पिछड़ा भी तो अल्पसंख्यक है ही, तो क्या स्थिति नज़र आ रही है?
देखिए, भारत का मुसलमान हमेशा से पिछड़ा रहा है। अगर मैं बात करूं 2014 से पहले की, तो आप मुझे बताइए कि कितने मुस्लिम बच्चे डॉक्टर बनते थे, कितने आईएएस आईपीएस बनते थे। पिछड़ा समाज था। लेकिन जब से 2014 से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और आदरणीय Narendra Modi जी प्रधानमंत्री बने, उसके बाद से एक बदलाव आया, एक ऐसा बदलाव आया कि हिंदुस्तान का मुसलमान जागरूक हुआ। क्यों जागरूक हुआ? क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने मुसलमानों के बारे में सोचा। इसके पहले किसी भी प्रधानमंत्री ने मुसलमानों के बारे में नहीं सोचा था, क्योंकि उनको अपना परिवार देखना था, उनको अपने पार्टी के अध्यक्ष को खुश करना था, उनको अपने पार्टी के अध्यक्ष के दामाद को कारोबार कराना था, बिजनेस देना था। मुसलमानों के लिए सोचने वाला कोई नहीं था, अल्पसंख्यक समाज के लिए सोचने वाला कोई नहीं था। आज की डेट में मैं बात करूं तो आज का मुसलमान तरक्की के ऊपर चल रहा है, सफलता की शिखर पर पहुंच रहा है। आज मुसलमान डॉक्टर बन रहा है। मदरसे का बच्चा जो पढ़ा हुआ, मोदी जी ने जब 2014 में कहा था एक हाथ में कुरान एक हाथ में कंप्यूटर लैपटॉप, उसको मुसलमानों ने माना, मदरसों ने माना और अपने मदरसों में हिंदी इंग्लिश सब पढ़ाया, साइंस पढ़ाया। उसका नतीजा ये है कि आज हमारे बच्चे बराबर से कंधे से कंधे मिला के चल रहे हैं बाकी कौम के बच्चों के साथ। जॉब्स में अच्छे आ रहे हैं, हॉस्पिटल क्षेत्र में जा रहे हैं, फौज में जा रहे हैं, हर फील्ड में जा रहे हैं।
हमने फ़ौज की बात की, फ़ौज से मुझे याद आया कि ये तो Asaduddin Owaisi जो इस वक्त शायद अपने आप को देश में अकेला मुस्लिम नेता मानते हैं, मुसलमानों का नेता मानते हैं, वो कह रहे हैं कि मुसलमानों को फ़ौज के अंदर नहीं जाने दिया जा रहा, सरकारी नौकरियों में उनकी जो है भर्तियां कम कर दी गई है, दोयम दर्जे के नागरिक की तरह उनके साथ व्यवहार किया जा रहा है।
पहली बात तो भारत का मुसलमान दो दर्जे का नागरिक नहीं है और Asaduddin Owaisi साहब जो हैं उनको तो मैं मुस्लिम नेता मानता ही नहीं हूँ।
अच्छा।
भाई नंबर वन पे अपनी पार्टी में वो हैं, नंबर टू पे उनका भाई है। उनका भाई विवादित बयान देता है और वो अपने भाई का बचाव करते हैं। ठीक है, अपने हाँ एक अच्छी बात यह है कि उन्होंने अपने भाई के ऊपर बड़ा प्रेशर बना रखा है कि तुम्हें कुछ गलत नहीं बोलना है। ठीक है, क्योंकि वो जानते हैं कि ये किस प्रवृत्ति का व्यक्ति है, किस तरह का व्यक्ति है, वो जब बोलेगा तो जहरी उगलेगा। तो उस पर उन्होंने कमांड कर रखी है, बहुत अच्छी उनकी बात है ये, उन्होंने कमांड कर रखी है। वरना अगर वो व्यक्ति ऐसा है जितना मैं जानता हूँ, जब वो बोलेगा तो जहरी बोलेगा। और ओवैसी साहब ने मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान में क्या काम किया, मुझे कोई एक काम बता दें। मैं चैलेंज करता हूँ इस बात का कि एक काम बता दें कि मुसलमानों के हक में उन्होंने कोई काम किया है।
हैदराबाद में कहते हैं कि मुसलमानों को सुरक्षित रखा हुआ है, उनको, उनके लिए स्कूल बनवाते हैं, अस्पताल बनवाते हैं। अब पूरे देश में जब वो सदर बनेंगे तब तो मुसलमानों के लिए काम कर पाएंगे।
क्या वो सिर्फ हैदराबाद के मुसलमानों के नेता हैं क्या? वो चुनाव तो पूरे देश में लड़ते हैं, उनके पार्टी के लोग पूरे देश में खड़े होते हैं, सभासद से लेकर के विधायक तक, विधायक से लेकर के एमपी तक, भले ही वो जीते ना जीते, लेकिन खड़े करते हैं कि नहीं खड़े करते। इसका मतलब है कि उनकी फॉलोइंग हर जगह पर है, उनके लोग हर जगह पर हैं। और कोई गरीब व्यक्ति को तो टिकट देते नहीं है, देते धनवान को हैं। तो क्या वो अपने उस धनवान कैंडिडेट से ये नहीं कह सकते हैं कि तुम अपने गरीब भाइयों की मदद करो, या वहाँ पे कॉलेज खोल दो, हॉस्पिटल खोल दो, या कोई मुसाफिर खाना खोल दो? कोई एक नाम बताइए जो खुला हो। वो सिर्फ बयानबाजी करते हैं, वो बयानवीर हैं। वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं। उनका काम है मुसलमानों को गुमराह करो, मुसलमानों को कटवाओ, मरवाओ और राज करो, ताकि हम सीट जीतते रहें, हमारा वर्चस्व बढ़ता रहे। कुछ लोगों की फितरत है कि मोदी जी अच्छा भी करेंगे तो उनको बदनाम ही करेंगे वो। और मोदी जी ने आज तक जो भी काम किया मुस्लिम समुदाय के लिए, इसके पहले कभी किसी ने नहीं किया। मोदी जी की जितनी योजनाएं चल रही हैं, राशन वितरित हो रहा है फ्री में, आवास दिया जा रहा है, शौचालय का निर्माण कराया गया, उज्ज्वला योजना चलाई गई, आयुष्मान योजना चलाई गई। मुझे कोई एक मुसलमान ऐसा बता दे कि उसको इसका लाभ ना मिला हो, वो पात्र हो उसको लाभ ना मिला हो। भाई जो पात्र नहीं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो पात्र हैं उनको लाभ मिला है, हंड्रेड परसेंट मिला है। तीन तलाक पर जाइए मुस्लिम महिलाओं में, खाने में नमक तेज हो गया, तलाक तलाक तलाक, उस महिला का जीवन बद से बदतर हो गया। सऊदी अरब में बैठे नौकरी कर रहे हैं, उन्होंने देखा अरे ये फोटो में मेरी बीवी मैके गई हुई है, मुझसे पूछा नहीं, फोन लगाया तुम मैके क्यों गई? वो अब्बू जी बीमार थे, तुमने मुझसे पूछा नहीं, वो जल्दी चले गए, मैं तुझको छोड़ता हूँ, तलाक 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 तलाक, तीन तलाक दे दिया। फिर से महिला का जीवन क्या रहा, उसने उसने ये फिक्र नहीं की मेरे बच्चे कहाँ जाएंगे, ऐसा परिवार बिखर जाता है। ठीक है, दूसरी बात, आपका ये बीमारों के लिए जो योजना आई, ठीक है,
आप तलाक का जिक्र कर रहे थे, उसको लेकर भी तो बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश की गई कि बताइए जब शौहर को जेल में डाल देंगे तो उस महिला को कौन पालेगा, उसके घर को क्या कौन पालेगा, और मुसलमानों में तो मैरिज जो है वो कॉन्ट्रैक्ट है, यहाँ तो कोई सात जन्मों का रिश्ता नहीं है, हमारी शरीयत में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे को हमारी जो रिलीजियस फ्रीडम है उसका कत्ल कर रहे हैं, ये तो तमाम मुस्लिम नेताओं ने बोला।
मुझे बताइए कितने मुस्लिम मुल्कों में तीन तलाक है? कोई एक आदमी बता दे मुझे कितने मुस्लिम मुल्कों में तीन तलाक है? या इस्लाम में तीन तलाक कहीं है? कुरान में तीन तलाक है क्या एक साथ? तलाक का फार्मूला क्या है? अगर मेरी आप अपनी पत्नी से नहीं बन रही है, विवाद चल रहा है, तो पहले मैं उसको समझाऊंगा, ठीक है, फिर मैं उसको थोड़ा टाइट लहजे समझाऊंगा, फिर ये बात ना बनी तो मैं उसको हल्का सा मारूंगा, ऐसा मारूंगा कि उसके निशान नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है, तब भी बात नहीं बनी, ये प्यार वाली मार है, वो वाली मार नहीं है। फिर ये बात नहीं बनी तो मैं अपना बिस्तर उससे अलग कर लूँगा। फिर ये बात नहीं बनती है तो घर के बड़ों के बीच में डालेंगे, वो समझाएंगे, बात समझ में आ गई ठीक है, नहीं समझ में आई तो मैं कहूँगा मैं तुमको एक तलाक दे रहा हूँ।
अच्छा,
फिर उसके साथ उसको तीस दिन का समय मिल जाएगा, उस तीस दिन के अंदर वो महिला सुधर जाती है, हमारे आप उसकी बात बनने लगती है, तो वो एक तलाक रद्द हो गया, हम फिर साथ है।
अच्छा,
बात नहीं बनी फिर मैं इसको दूंगा एक तलाक, मैं तुझको आज दूसरा तलाक दे रहा हूँ, अगर बात बन गई तो ठीक, तो उसके बाद फिर एक महीने बाद तीन तलाक होगा, तीसरा तलाक दीजिएगा, वो तलाक होता है।
अच्छा।
ये नहीं कि तलाक तलाक तलाक, ये क्या है यार, मतलब ये कौन सा फंडा है? आप दीन को बदनाम कर रहे हैं। आपने तीन तलाक दे दिया, वो महिला क्या होगा उसके घर में? पता नहीं उसके मायके में उसके माँ बाप हैं कि नहीं, वो महिला कहाँ जाएगी?
अच्छा, दक्षिण में तो हमने ये भी चीज़ें सुनी है एम ए खान साहब कि कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होती है, कई बार एक रात के लिए शादी है वहाँ पे, कई बार सफ़र के लिए शादी है। और एक खबर आई थी जिसमें अठारह बार एक लड़की का निकाह हो चुका है, वो भारत से कहीं और लेके चली गई, उसने अपनी माँ को पत्र लिखा कि आज मैं अपने अठारहवें शौहर से मिली हूँ। और ये सारी चीज़ें हैदराबाद और दक्षिण में बड़ी प्रमुखता से हो रही हैं और वहाँ से एक मुस्लिम नेता लगातार चुनाव जीत रहा है, तो इसका मतलब तो ये है कि मुस्लिम समाज इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट भी कर रहा है।
देखिए, इस्लाम में इस तरह का कोई भी चीज़ वैध नहीं है कि आप अपने मज़े के लिए, अपने अय्याशी के लिए निकाह करें।
लेकिन किया तो इस्लाम के नाम पे ही जा रहा है।
ये इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। और आज जो मुसलमानों के सबसे बड़े हमदर्द बनते हैं, ये केस सिर्फ और सिर्फ हैदराबाद में हो रहा है, तेलंगाना में हो रहा है, बाकी कहीं नहीं हो रहा है। और ये तेलंगाना और हैदराबाद उन्हीं का क्षेत्र है। उन्होंने किसी को रोकने की कोशिश करी? नहीं करी। लोग दुबई से आते हैं अय्याशी करने हिंदुस्तान में, यह शर्म की बात है। हम मुसलमानों के लिए भी और हम हिंदुस्तानियों के लिए भी ऐसे लोगों को हम यहाँ बर्दाश्त कर रहे हैं। ऐसे लोगों को काट के फेंक देना चाहिए, उखाड़ उखाड़ के फेंक देना चाहिए कि जो यहाँ पे आके हमारी गरीब गरीब बच्चियों के साथ शादी कर रहे हैं और उसके बाद उनको प्रेग्नेंट करके मज़े करके यहाँ से चले जाते हैं, उनके पैसे से मुँह भर देते हैं। ऐसे लोगों के ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। इस्लाम में ऐसी इसकी चीज़ की कोई इजाज़त नहीं है कि आप अपने मज़े के लिए शादी करें, ऐसा कुछ नहीं है। यह याशी और याशी इस्लाम में हराम है।
जिना हराम है, हर चीज़ की माफ़ी है, जिना की माफ़ी नहीं है। ठीक है, तो ये
तो वहाँ पे भी सैकड़ों मौलवी होंगे, वहाँ पे भी हाफिज होंगे ही होंगे, और भी बहुत सारे लोग होंगे, नेता तो मुसलमान है ही, चलो ठीक है।
जी
और ये जो पूरा नेक्सस चल भी रहा है उसमें शादी करवाने के लिए तो मौलवी ही आता होगा, है कि नहीं? और ये सब कुछ जो हो रहा है वो दीन के नाम पे ही हो रहा है। मेरी बातें को आप अन्यथा ले सकते हैं, लेकिन ये है सच्चाई कि, और ये जो दंश जहर है ये अब दक्षिण भारत से उत्तर भारत की तरफ भी धीरे धीरे बढ़ रहा है, जो कि एक समस्या है।
जी जी
और देश में तथाकथित जो बड़े बड़े मुस्लिम नेता है, इसकी चपेट में मुस्लिम बेटियां आ रही हैं। ना देवबंदीज के खिलाफ कोई बात बोलता है, ना आजम खान जैसे बड़े नेता बात बोलते हैं, या किसी भी मुल्क का कोई बड़ा मुस्लिम नेता इन सब विषयों पे बात नहीं करता। और गलती से भाजपा का कोई नेता इस विषय पे बात कर दे या कोई हिंदू नेता इस विषय पे बात कर दे तो सीधी बात बोलेंगे दीन खतरे में है, शरीयत खतरे में है, हमारे हक छीने जा रहे हैं, तानाशाह है, फांसीवादी सरकार है।
देखिए, ये तो बड़ी बदनसीबी की बात है कि निकाह जो होता है इस तरह का, उसमें हमारे उलेमा ही जाते हैं, इमाम साहब जाते हैं, मौलाना साहब, कारी साहब जाते हैं।
हाँ।
और मैं ये गुजारिश करूँगा ऐसे मौलानाओं से कि वो निकाह पढ़ाने से पहले पूरी तरह से तहकीकात करें। अगर इस तरह का निकाह हो रहा है तो उसका बहिष्कार करें और पुलिस को उसकी सूचना दें। देखिए, जहाँ चार अच्छे होंगे तो एक बुरा व्यक्ति भी होगा, चार अगर नेक होंगे तो एक बुरा होगा, और वो बुरा व्यक्ति अगर इस तरह काम कर रहा है तो हम लोगों का फ़र्ज़ बनता है ऐसे व्यक्ति के खिलाफ एक्शन लें। और रही बात ये कि मौलाना लोग इस पर आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, तो मेरी जो समझ की बात है कि चाहे देवबंद हो या बरेली से हो, लोग आवाज़ उठा रहे हैं, ऐसी चीज़ों पे मना कर रहे हैं, लोगों को जागरूक कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उन्हीं में से कुछ लोग मौलाना वो इस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं। वो क्यों बढ़ावा दे रहे हैं? कि उनकी जेब भरी जा रही है।
खान साहब, मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं रखता। इसके पीछे की बहुत बड़ी वजह साफ है एक कि हर छोटी छोटी चीज़ पर फतवा जारी करने वाले, एक मुस्लिम लड़की द्वारा राम भजन या शिव भजन गा देने पर फतवा जारी कर देने वाले, एक आम मुस्लिम बच्चों का रंग खेल देने, रंग खेल लेने के ऊपर फतवा जारी करने वाले, और ट्विटर के बहुत बड़े बड़े बादशाह जो लगातार कहते हैं कि कौम खतरे में है, मुस्लिम खतरे में है, वो इन सब विषयों पर एक तो चुप्पी साधे ही रखते हैं। अगर चुप्पी नहीं रखी होती तो ये विषय ज़रूर पब्लिक डोमेन में होता ही होता। दूसरी मैं एक बड़ी चीज़ आपसे पूछना चाहूँगा इसी चीज़ को ऐड करते हुए कि इज़राइल फ़िलिस्तीन का मसला हो, इसके ऊपर मुसलमान बोलेगा, ईरान इज़राइल का मसला हो, इसके ऊपर मुसलमान बोलेगा, ठीक है, रोहिंग्याओं के ऊपर मुसलमान बोलेगा, अन्य सभी दुनिया भर के विषयों के ऊपर मुसलमान बोलेगा, लेकिन अपने यहाँ गरीबी है, अपने यहाँ इस तरीके का शोषण हो रहा है, अपनी बच्चियों को तीन तलाक दिया जा रहा है, तब बड़ी चुप्पी साध लेते हैं। क्या वजह हो रहती है?
देखिए, हम जब बोलते हैं जब हमारे ऊपर पड़ती है, अगर हमारा भाई कष्ट में ना तो हमें बड़ा आनंद आता है, हम मज़ा लेते हैं, अरे अच्छा तलाक हो गया उसका, अच्छा वो मर रहा है वो।
हाँ। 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 हाँ।
और लेकिन जब हमारे पड़ता है तो हम तिलमिला जाते हैं, इसमें बस जुल्म हो रहा है, सरकार हमें परेशान कर रही है, अत्याचार कर रही है। अरे पहले हम अपने गिरबान में झाँकें कि हम क्या कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
आपने अभी जैसे कहा कि इसराइल फ़िलिस्तीन में हम आवाज़ उठाते हैं, हम ईरान और इसराइल में आवाज़ उठाते हैं, रोहिंग्याओं पे आवाज़ उठाते हैं, लेकिन हम इंसाफ के लिए आवाज़ नहीं उठाते। भाई साहब, आज का मुसलमान बुज़दिल है। मैं डंके के चोट पे कहता हूँ, आज का मुसलमान बुज़दिल है और बेईमान हो गया है मुसलमान, हराम खा खा करके। वो खा रहा है गरीब बच्चों का हक, वो खा रहा है अपने भाई का हक, वो खा रहा है अपने बहन का हक, तो बुज़दिल तो होगा ही होगा। अगर हम इंसाफ पे होंगे, हम हक पे होंगे, तो हम कहीं बुज़दिल नहीं हो सकते। हमेशा इस्लाम कहता है हक का साथ दीजिए, और हम हक कितने हक पे हैं? हम ज़ीरो परसेंट हक पर हैं, हम हंड्रेड परसेंट हक के ख़िलाफ़ चले गए हैं। हम बेमानी पे उतारू हो गए हैं, हम अपने भाई का मार रहे हैं, अपने बाप का मार रहे हैं, अपने माँ का मार रहे हैं। मेरी माँ मेरे बाप भूखा मर रहा है, हम उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। हम देख रहे हैं कि बस हम हैं खुश, हमारा परिवार खुश, हम नई गाड़ी ले रहे हैं, हम अपना मकान बना रहे हैं, इस पर हम खुश हैं। अपनी कौम के लिए हम सोच ही नहीं रहे हैं। मुसलमानों के पास जितनी ज़कात निकलती ढाई परसेंट, अगर ईमानदारी से ज़कात निकाल दी जाए तो मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हूँ, हिंदुस्तान का प्रत्येक परिवार गरीबी रेखा से ऊपर आ जाएगा।
ज़कात देते हैं आज भी लोग?
ज़कात मैं ये समझ से कुछ लोग तो ईमानदारी से निकालते हैं और कुछ लोग कहते हैं कि अरे मैं तो खुद कर्जदार हूँ, मेरे पास तो कार का लोन चल रहा है। अरे तुमने कार का लोन जो लिया है वो इनकम टैक्स बचाने के लिए लिया है, ये क्यों भूल जाते हो? तुमने होम लोन ले रखा है तो इनकम टैक्स बचाने के लिए रखा है, और तुम किसको धोखा दे रहे हो? अल्लाह को, ईश्वर को? वो सब जानता है और तुम्हारी एक एक चीज़ तुम्हारी अंदर खींच ली जाएगी। अभी भी वक्त है, मुसलमानों से मैं अपील करूंगा कि आप हक पर आ जाइए। आप जिस दिन हक पर आ जाएंगे आप सफलता के शिखर पर पहुंच जाएंगे। आप जो कहते हैं मेरे साथ जुल्म हो रहा है, ये जुल्म आपके साथ कोई कर नहीं रहा, आप अपने साथ जुल्म कर रहे हैं। आप अपनी अंतरात्मा पर जुल्म कर रहे हैं, अपने जिस्म पर जुल्म कर रहे हैं, अपने समाज के साथ जुल्म कर रहे हैं। आप अभी भी आँख खोल लीजिए। मेरा इसराइल फ़िलिस्तीन युद्ध हुआ, तमाम मुसलमान झंडा लेकर उतर आए फ़िलिस्तीन के सपोर्ट में।
फ़िलिस्तीन के सपोर्ट में। हाँ।
मुझे बताएं कितने मुस्लिम मुल्क ने बॉर्डर खोला था फ़िलिस्तीन के लिए? वहाँ बच्चे मारे जा रहे थे फ़िलिस्तीन में, गाजा में बच्चे मारे जा रहे थे। आज भी वहाँ पे बमबारी होती रहती है। कितने लोगों शरणार्थियों को पड़ोसी मुल्कों ने शरण दे दी अपने का? कोई मुझे बताए कितने शरणार्थी वहाँ पे बचा बसाए गए? हिंदुस्तान के मुसलमान ज़्यादा उछलने लगता है। क्यों उछलता है? कि मैं उछलूंगा, हाईलाइट होऊंगा, सरकार तिलमिलाएगी। अरे सरकार इसे तिलमिला रही है कि तुम अब मैसेज जो दे रहे हो वो मुल्क के खिलाफ जा रहा है। तुमको अपने तुम्हें धरना प्रदर्शन कर, प्रदर्शन करना चाहिए उन लोगों मुल्कों के खिलाफ जो अपने के यहाँ फ़िलिस्तीनियों को शरण नहीं दे रहे थे। उनके पड़ोसी थे, मुस्लिम मुल्क हैं और समृद्ध हैं, धन दौलत से, तेल से, हर चीज़ से मजबूत, भरपूर मजबूत हैं वो। उसके बाद भी उन्होंने शरण नहीं दिया, आपने उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन नहीं किया। आप धरना प्रदर्शन कर रहे हैं इसराइल मुर्दाबाद, चलो मुर्दाबाद करो इसराइल, लेकिन कम से कम उनके खिलाफ मुर्दाबाद करो जो तुम्हारे बच्चों को जगह नहीं दे रहे अपने मुल्क में। बॉर्डर सीज कर दिया कि मानवती मानवीय सहायता ही ना पहुँचे। ये कौन सा भाई इंसाफ है? ये कौन सा इंसाफ के साथ दे रहे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं? माफ़ करिए, इंसाफ नहीं, ये नाइंसाफ़ी है। मुसलमान नाइंसाफ़ी करने वाला बन गया है।